नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
विपक्षी दलों की बैठक में भाग लेने बेंगलुरु पहुंचे Cm Hemant. विपक्षी दलों की एकजुटता की कवायद में सत्तारूढ़ Jharkhand मुक्ति मोर्चा बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रहा है। विपक्षी दलों की दूसरी बैठक में शामिल होने के लिए मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन सोमवार शाम बेंगलुरु पहुंच चुके हैं। इस मौके पर उन्होंने वहां विपक्षी दलों के रात्रि भोजन में हिस्सा लिया। हेमंत सोरेन मंगलवार को होने वाली विपक्षी दलों की संयुक्त बैठक में भाग लेंगे। बताया जा रहा है कि इस बैठक में सीटों के बंटवारे को लेकर भी आगे बात बढ़ सकती है। इसे लेकर गठबंधन दलों के बीच फार्मूला बन सकता है। उल्लेखनीय है कि हेमंत सोरेन ने पटना बैठक में भी हिस्सा लिया था और राष्ट्रीय स्तर पर भाजपा के खिलाफ मजबूत संगठन की पुरजोर वकालत की थी। वहीं राज्य में कांग्रेस और राजद के सहयोग से हेमंत सोरेन सरकार चल रहे हैं। आगामी लोकसभा चुनाव में गठबंधन दलों के बीच सीटों का बंटवारा एक बड़ा टास्क है। हालांकि कांग्रेस ने पिछले लोकसभा चुनाव की तर्ज पर चौदह में से नौ सीटों पर दावेदारी की है। ऐसे में झामुमो के हिस्से में पाँच सीटें आएंगी। गुमला के कार्तिक उरांव कॉलेज के छात्रों का विरोध प्रदर्शन। गुमला के कार्तिक उरांव कॉलेज कैंपस में बने बहुउद्देशीय भवन के उद्घाटन कार्यक्रम में पहुंचे Ranchi यूनिवर्सिटी के कुलपति डॉक्टर अजीत कुमार सिन्हा को छात्रों के विरोध का सामना करना पड़ा। इस दौरान छात्रों द्वारा नए भवन के समीप करीब एक घंटे तक कुलपति और registrar doctor MC Mehta, CCDC PK Jha को रोक कर रखा गया। छात्रों ने नारेबाजी की, भवन को उद्घाटन करने से एक घंटे तक रोक रखा। भवन के प्रवेश द्वार के पास छात्र बैठ गए। छात्रों ने कॉलेज की समस्या एवं बहुउद्देशीय भवन में अनियमितता किए जाने का आरोप लगाते हुए शिकायत किया। इस दौरान कुलपति द्वारा आश्वासन दिए जाने के बाद बहुउद्देशीय भवन का फीता काट कर उद्घाटन किया गया। कुलपति ने कहा कि मैं प्रत्येक माह कार्तिक उरांव कॉलेज आऊंगा। एक माह के अंदर कार्तिक उरांव कॉलेज को व्यवस्थित करने का प्रयास करूंगा। आपराधिक गिरोह के साथ मुठभेड़ में एटीएस के डीएसपी नीरज को लगी गोली। Jharkhand पुलिस को बड़ा झटका लगा है। जानकारी के मुताबिक पतरातू में आपराधिक गिरोह के साथ मुठभेड़ में एटीएस के डीएसपी नीरज कुमार को गोली लगी है, जिससे वो बुरी तरह से घायल हो गए। उनको मेडिका अस्पताल में भर्ती कराया गया। डीएसपी नीरज कुमार को पेट के दाहिने साइड में गोली लगी है। डॉक्टरों के मुताबिक गोली निकाल दी गई है, लेकिन गोली का असर अभी भी है। फिलहाल डीएसपी की स्थिति में सुधार बताया जा रहा है। बता दें, रामगढ़ जिले के पतरातू थाना क्षेत्र के टेरपा में अपराधियों के विरुद्ध Ranchi एटीएस और रामगढ़ पुलिस संयुक्त कार्रवाई कर रही थी। इसी दौरान अपराधियों ने पुलिस पर अंधाधुंध फायरिंग कर दी, जिसमें एटीएस के डीएसपी नीरज कुमार को गोली लग गई है।
स्कूलों में अब शिक्षकों के नाम के साथ लगेगी उनकी तस्वीर। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में शिक्षकों के नाम के साथ उनकी तस्वीर लगेगी। स्कूल के नोटिस बोर्ड में उनके विषय भी अंकित करने होंगे ताकि स्कूली बच्चों के साथ साथ उनके अभिभावक भी शिक्षकों के बारे में जान सकें। केंद्रीय शिक्षा सचिव संजय कुमार ने स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग को ये निर्देश दिए हैं। संजय कुमार सोमवार को Jharkhand मंत्रालय Ranchi में स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग की समीक्षा कर रहे थे। उन्होंने कहा है कि शिक्षक के बिना स्कूल की परिकल्पना नहीं की जा सकती। शिक्षक ही स्कूल की शिक्षा व्यवस्था बदल सकते हैं, इसलिए शिक्षकों के खाली पदों को जल्द से जल्द भरा जाए, नियुक्ति प्रक्रिया शुरू हो। बता दें, प्रधानाध्यापकों के पद राज्य के स्कूलों में रिक्त पड़े हैं, उनकी भी नियुक्ति सुनिश्चित की जाए। उत्कृष्ट विद्यालयों की तर्ज पर सभी स्कूल के प्रधानाध्यापकों को आईआईएम से प्रशिक्षित कराया जाए ताकि उनमें नेतृत्व क्षमता का विकास हो सके। प्रधानाध्यापकों को प्रशासनिक शक्ति दी जाए ताकि वे स्कूल में व्यापक सुधार कर सके। पश्चिमी सिंहभूम में आईडी की चपेट में सीआरपीएफ के एएसआई। पश्चिमी सिंहभूम जिले के अति उग्रवाद प्रभावित गोइलकेरा थाना क्षेत्र के कोइंडा गांव के समीप के जंगल में सोमवार की सुबह नक्सलियों द्वारा लगाए गए आईडी की चपेट में आने से सीआरपीएफ साठ बटालियन जी कंपनी के जवान एएसआई देवेंद्र काकोटी घायल हो गए। घटना के बाद घायल जवान को सोनुआ प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र लाया गया, जहां प्राथमिक उपचार के बाद उन्हें चक्रधरपुर रेलवे अस्पताल लाया गया, जहां उनका उपचार किया गया। घायल जवान देवेंद्र को कान में टोप लगी है। बता दें, इस कारण उन्हें बेहतर इलाज के लिए रेफर कर दिया गया है। बाद में उन्हें हेलीकॉप्टर से Ranchi ले जाया गया। जिले के पुलिस अधीक्षक आशुतोष शेखर ने घटना की पुष्टि करते हुए बताया है कि विस्फोट में एएसआई को मामूली चोट आई है, जिनका प्राथमिक उपचार कर इलाज के लिए Ranchi भेज दिया गया है। राजनीतिक दलों को ऑनलाइन देना होगा वार्षिक वित्तीय रिपोर्ट। अब राजनीतिक दलों को चुनाव आयोग को ऑनलाइन वित्तीय लेखा जोखा उपलब्ध कराना होगा। भारत निर्वाचन आयोग ने ऑनलाइन लेखा जोखा की शुरुआत चालू वित्तीय वर्ष 2023-24 से शुरू की है। भारत निर्वाचन आयोग के इस निर्णय के बाद Jharkhand मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी कार्यालय द्वारा सभी क्षेत्रीय और राष्ट्रीय पार्टी को चिट्ठी भेजकर ससमय रिपोर्ट आयोग को देने को कहा गया। पारदर्शिता और जवाबदेही सुनिश्चित करने के उद्देश्य से भारत निर्वाचन आयोग ने राजनीतिक दलों के वित्तीय लेखा जोखा को वार्षिक ऑडिट अकाउंट रिपोर्ट के माध्यम से जमा करने को कहा है। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार के द्वारा जारी पत्र के अनुसार जो राजनीतिक दल ऑनलाइन मोड में वित्तीय रिपोर्ट दाखिल नहीं करना चाहते हैं, उन्हें लिखित रूप से इसकी जवाब बतानी होगी। इसके अलावा आयोजन के द्वारा निर्धारित प्रारूप में सीडी या पेन ड्राइव के साथ हार्ड कॉपी प्रारूप में रिपोर्ट भी दाखिल कर सकते हैं।
चर्चित दरोगा संध्या टोपनो हत्याकांड मामला। चर्चित दरोगा संध्या टोपनो हत्याकांड के आरोपी पशु तस्कर महमूद कुरैशी ने कोर्ट में सरेंडर कर दिया है। पुलिस उसकी गिरफ्तारी के लिए लगातार छापेमारी कर रही थी। दरोगा संध्या टोपनो हत्याकांड का आरोपी महमूद कुरैशी ने Ranchi सिविल कोर्ट में सरेंडर कर दिया है। कोर्ट ने उसे न्यायिक हिरासत में जेल भेज दिया। दरअसल दरोगा संध्या टोपनो की बेरहमी से हत्या के बाद से महमूद कुरैशी फरार चल रहा था। उसकी गिरफ्तारी के लिए पुलिस ने कई बार छापेमारी भी की थी, लेकिन वो हाथ नहीं आया। एक अप्रैल को पुलिस ने उसके घर पर इश्तेहार चिपकाया था। पुलिस के लगातार दबाव के बीच उसने कोर्ट में सरेंडर कर दिया है। बता दें कि 20 जुलाई 2022 की रात तुपुदाना में हुई घटना को कभी भी भुलाया जा नहीं सकता। एक तो नियम विरुद्ध महिला दरोगा को नाइट पेट्रोलिंग ड्यूटी दी गई थी। वह अपने कर्तव्यों का पालन भी उतनी ही शिद्दत से कर रही थी। विपक्षी दलों की बैठक पर भाजपा का तंज। 17 और 18 जुलाई को देश के दो दर्जन से अधिक विपक्षी दलों की बैठक बेंगलुरु में हो रही है। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन भी इस बैठक में शामिल हो रहे हैं। इस बैठक के जरिए केंद्र की मोदी सरकार के खिलाफ मजबूत विपक्षी खेमा बनाकर 2024 में भाजपा को सत्ता से बेदखल करने की रणनीति विपक्षी दल के नेता बनाने वाले हैं। ऐसे में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के बेंगलुरु जाने के बाद Jharkhand भारतीय जनता पार्टी ने विपक्षी दलों की इस बैठक पर तंज कसा है। बता दें, Jharkhand भाजपा के प्रदेश प्रवक्ता प्रदीप सिन्हा ने कहा है कि विपक्षी दलों की एकता की कवायद करके कांग्रेस और विरोधी दल के नेता यह संदेश देने की कोशिश कर रहे हैं कि पीएम मोदी के खिलाफ एक सशक्त विपक्ष तैयार हुआ है, लेकिन हकीकत से देश की जनता वाकिफ है। भाजपा प्रवक्ता ने कहा है कि देश की जनता समझती है कि बेंगलुरु की बैठक में कौन लोग शामिल हो रहे हैं। Cm Hemant ने Hero Asian hockey championship trophy का किया अनावरण। Jharkhand के Cm Hemant सोरेन ने हीरो एशियन हॉकी चैंपियनशिप 2023 की प्रतिष्ठित ट्रॉफी का अनावरण किया। इस मौके पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने pass the ball trophy tour अभियान को लॉन्च करते हुए भारतीय हॉकी टीम को शुभकामनाएं दी है। सीएम ने कहा है कि एशियन चैंपियनशिप की ट्रॉफी का देश भर में भ्रमण कराए जाने से खिलाड़ियों के साथ खेल प्रेमियों का भी उत्साह बढ़ेगा। चेन्नई की मेजबानी में 3 से 12 अगस्त तक एशियन हॉकी ट्रॉफी चैंपियनशिप का आयोजन किया जाएगा। निशिकांत दुबे व मनोज तिवारी को सुप्रीम कोर्ट का नोटिस। सुप्रीम कोर्ट ने देवघर हवाई अड्डे से शाम के समय उड़ान भरने के विवाद पर भाजपा निशिकांत दुबे और मनोज तिवारी सहित अन्य को नोटिस जारी किया है। सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस अभय एस ओका और जस्टिस संजय करोल की पीठ ने Jharkhand सरकार की ओर से हाई कोर्ट के आदेश के खिलाफ दाखिल याचिका पर सुनवाई करते हुए नोटिस जारी कर जवाब मांगा है। बालेश्वर ट्रेन हादसे से रेलवे ने लिया सबक। टाटानगर स्टेशन सहित चक्रधरपुर मंडल के अन्य स्टेशनों पर भी इस डिवाइस को जल्द लगाने की तैयारी हो रही है। बालेश्वर में 2 जून को हुए अब तक के सबसे भीषण ट्रेन हादसे के बाद रेल प्रशासन अलर्ट हो गया है। यात्रियों की सुरक्षा के लिए अब स्टेशनों में नए ऑडियो डिवाइस लगाए जा रहे हैं, जो स्टेशन के सिग्नल पैनल और वीडियो स्क्रीन से अटैच रहेगा।
बता दें, जब तक आरआरआई कार्यालय कर्मचारी या on duty station master main line को रीसेट नहीं कर देगा, प्रक्रिया के तहत ऑडियो सिस्टम नियमित रूप से बजता रहेगा। हर एक ट्रेन के स्टेशन में पहुंचने के बाद ऑडियो सिस्टम पॉइंट रिवर्स होने तक बजेगा, ताकि ऑन ड्यूटी कर्मचारी बिना किसी गलती के पॉइंट रीसेट कर ले। उन्नत टेक्नोलॉजी की मदद से शून्य दुर्घटना के लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए इस तरह की पहल की जा रही है। Jharkhand में अब बाजार में मात्र 6000 टन गेहूं बेचेगा एफसीआई। भारतीय खाद्य निगम ने राज्य में खुली बिक्री योजना के तहत बेचे जाने वाले गेहूं की मात्रा 8000 मीट्रिक टन घटा दी है। एफसीआई अब Jharkhand में 14000 की जगह 6000 मीट्रिक टन गेहूं ही खुले बाजार में बेचेगा। इसकी वजह ऑक्शन में ट्रेडर, मिलर और फूड प्रोसेसिंग यूनिट की उदासीनता बताई जा रही है। बताया जा रहा है कि बीते दिन सप्ताह से ओपन मार्केट सेल स्कीम के तहत खरीदारों की भागीदारी को देखते हुए एफसीआई ने यह निर्णय लिया है। इसके साथ ही पहले जहां एफसीआई छोटे कारोबारियों, ट्रेडर को योजना के तहत सस्ते दर पर गेहूं चावल की खरीद के लिए आमंत्रित कर रहा था, अब सिर्फ मिल संचालक और फूड प्रोसेसिंग यूनिट संचालक ही इसमें भाग ले सकेंगे। पीडीएस दुकानदारों को तीस हजार मानदेय दे सरकार। All India fair price shop dealers federation Jharkhand के पदाधिकारियों ने 17 जुलाई सोमवार को प्रदेश भाजपा अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी से उनके पैतृक आवास पर मुलाकात की। डीलरों ने उन्हें चार सूत्री ज्ञापन सौंप कर राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा योजना के तहत Jharkhand के लगभग अट्ठाईस हजार जन वितरण प्रणाली के दुकानदारों की स्थिति सुधारने का आग्रह किया गया। ज्ञापन में पीडीएस दुकानदारों की आजीविका के लिए प्रति माह तीस हजार रुपये मानदेय और तीन सौ रुपये प्रति क्विंटल की दर से कमीशन दिलवाने का आग्रह किया। साथ ही केंद्र सरकार से प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के तहत ग्यारह माह का बकाया कमीशन व पहले की तरह आश्रितों को अनुकंपा का लाभ दिलाने की भी मांग की है। डीलरों ने कहा है कि Jharkhand की भौगोलिक स्थिति को देखते हुए जब तक फोर जी सेवा ई पोस मशीन में बहाल नहीं हो जाती, तब तक इलेक्ट्रॉनिक स्केल को बंद कराया जाए। मरांडी से मिलने वाले डीलरों में संजय चौधरी मौजूद थे। जल्द ही इरफान अंसारी को निलंबन मुक्त करेगी कांग्रेस। सरकार गिराने की साजिश में निलंबित किए गए कांग्रेस के तीनों विधायकों को जल्द ही निलंबन मुक्त किया जाएगा। कांग्रेस मुख्यालय से इसके लिए हरी झंडी भी मिल गई है। अब विधिवत निर्देश मिलते ही प्रदेश नेतृत्व तेजी से इस दिशा में काम करेगा। पैसे लेकर सरकार गिराने के आरोप में इन विधायकों को केंद्रीय नेतृत्व के निर्देश पर ही निलंबित किया गया था। तीनों निलंबित विधायक डॉक्टर इरफान अंसारी, नमन बिक्सन कोगाड़ी और राजेश कच्छप अपनी ओर से पार्टी मुख्यालय जाकर वरीय नेताओं को स्पष्टीकरण भी दे चुके हैं। बताते चले कि तीनों विधायक 48 लाख रुपए से अधिक नकद के साथ कोलकाता में गिरफ्तार किए गए थे। उस वक्त तीनों ने दावा किया था कि अपने अपने विधानसभा क्षेत्र में साड़ी वितरण समारोह के आयोजन को लेकर सामग्री की खरीदारी करने पहुंचे थे।
गुमला में भौरों ने 50 लोगों को किया घायल। गुमला जिला स्थित कामडारा प्रखंड के तुरबुल मिशन टोली के कब्रिस्तान में शव दफनाने गए लोगों पर भौरों ने हमला कर दिया है। हमले में भौरों ने 50 से अधिक लोगों को डंक मारा, जिसमें 30 लोगों की स्थिति गंभीर है। सभी घायलों का इलाज कामडारा सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में चल रहा है। हालांकि डॉक्टरों ने इलाज के बाद सभी को खतरे से बाहर बताया है। इधर भौरों के हमले के बाद घंटों तक शव का दफन क्रिया रुक गई थी। हमले के बाद लोग शव छोड़कर फरार हो गए। वहीं कुछ लोग शव के समीप कपड़ा लपेटकर बैठ गए थे। धन्यवाद।